सो है गाइस तो इस वीडियो के अंदर आप सीखने वाले हैं कि आप जो है google pay me dusra account add किस तरह से करेंगे। जी हाँ गाइस, यहाँ पे अभी जो है मेरे google pay में एक अकाउंट लिंक है। अभी मैं आपके सामने में dusra account जो है लिंक करने वाला हूँ। तो गाइस अगर आप भी google pay में एक अकाउंट रहते हुए dusra account add करने के लिए चाहते हैं तो बस आप इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए। तो चलिए गाइस इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो गाइस देखिए, सबसे पहले आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे अपने मोबाइल में जो है google pay को ओपन कर लेना है। google pay को ओपन करने के बाद में गाइस यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर में आपको प्रोफाइल दिख जाएगा, आप इसी प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद में गाइस यहाँ पे देखिए bank account है लिखा हुआ। अब यहाँ पे देखिए एक अकाउंट लिखा हुआ है, यानी कि यहाँ पे एक अकाउंट अभी लिंक है। dusra account add करने के लिए आप इसी bank account पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं अभी जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पे मेरा ऐड है। उसके बाद में यहाँ पे देखिए add bank account पे आपको क्लिक करना है dusra bank add करने के लिए। यहाँ पे मैं add bank account पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में गाइस जितने भी bank account हैं वो सारे आपके सामने में आ जाएंगे। तो, तो जो है यहाँ पे आपको वो बैंक सेलेक्ट कर लेना है जो बैंक आपके पास में है, समझ गए ना। अगर आपको यहाँ पे नीचे में नहीं मिलता है तो जो है आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। क्या सर्च करेंगे, यहाँ पे देखिए मैं सर्च कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे ऐड करने वाला हूँ बैंक ऑफ इंडिया। पे आ चुका है बैंक ऑफ इंडिया, मैं इसी पे क्लिक करता हूँ। तो जो आप भी उसी पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया है। उसके बाद में यहाँ पे देखिए अपने आप मैसेज आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं बैंक की तरफ से मैसेज आ चुका है और जो है यहाँ पे हमारा bank account add हो चुका है। लेकिन यहाँ पे अभी जो है यूपीआई पिन जो है वो सेट करना पड़ेगा। उसके लिए आपको यहाँ पे सेट यूपीआई नंबर पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे मेरा नंबर है और बता रहा है कि ऑलरेडी आपका यूपीआई पिन बना हुआ है। मैंने पहले ही से फ़ोनपे में यूपीआई पिन बना रखा था, इसीलिए जो है यहाँ पे मेरे से यूपीआई पिन नहीं मांगा है। गाइस अगर आपने पहले से फ़ोनपे में यूपीआई पिन नहीं बनाया होगा तो जो है यहाँ पे इस तरह से आपके सामने में आएगा ऑप्शन यूपीआई पिन बनाने के लिए। आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे जो है अपने एटीएम कार्ड का जो है लास्ट का छः नंबर डाल देना है। उसके बाद में यहाँ पे जो है एक्सपायरी डेट डाल देना है। उसके बाद में यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद में जो है बैंक की तरफ से ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को डालने के बाद में जो है आप फिर आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने के बाद जो है वहाँ पे आपके सामने में आ जाएगा यूपीआई पिन बनाने का ऑप्शन। तो जो है आपको दो बार यूपीआई पिन डाल देना है, तो जो है आपका यूपीआई पिन बन जाएगा। अब जो है गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा बैंक ऑफ इंडिया दूसरा जो है यहाँ पे ऐड हो चुका है।